दोस्तों, मेरे पास काफ़ी यूजर्स की रिक्वेस्ट आई थी कि उनके पास एक ऐसा home theatre है या फिर आपका DVD player cum home theatre है जिसमें आपका ओनली RCA कनेक्टर है 5.1 channel के, इस टाइप के जो कनेक्टर होते हैं RCA के। जैसे मैं इसमें दिखा देता हूँ आपको, जैसे ये एक अमेजन पे मैंने सर्च किया, आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें ये आपका CD DVD के ऑप्शन है इनपुट के लिए। तो इसमें Front Left, Front right, इसका centre channel है, sub woofer है और surround left, सराउंड साउंड। तो इस टाइप के RCA वाले केबल से कनेक्ट होगा। लेकिन इसमें आप देख सकते हैं कहीं भी आपका HDMI ARC या फिर optical port इस टाइप का कोई इनपुट नहीं है। तो उस कंडीशन में आप अपने tv को या फिर आपका गेमिंग कंसोल है या फिर DTH सेटअप बॉक्स है, android box है, उसको कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, ये सारे कई सारे यूजर्स की इस बारे में क्वेरी मेरे पास में आई थी। तो इसका एक सॉल्यूशन मैं दोस्तों इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ। उसका यूज़ करके आप इस टाइप के जो आपके home theatre सिस्टम है या फिर DVD cum home theatre system है उसको आप कनेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों इस कंडीशन में आपको इस टाइप का अगर home theatre है जिसमें RCA इनपुट पोर्ट है 5.1 channel का है, तो आपको एक optical to RC convert 5.1 channel वाला ये वाला डिवाइस आपको परचेज करनी पड़ेगी। साउंड्स की है ये 5.1 channel oblique 2.1 channel की। तो इसकी प्राइस आप देख सकते हैं 1899 है अमेजन पे आज की डेट में, और उसके रिव्यूज़ काफ़ी ठीक है, आप देख सकते हैं 4.1 स्टार 105 रेटिंग्स है। तो ये मेरे हिसाब से डिवाइस सही काम करेगी आपकी। इसमें आप देख सकते हैं SPDIF इन में है, और इसके बाद में आपके जो RCA वाले आउटपुट है जैसे कि आपके उसमें दिख रहे थे आपके home theatre में, front left, front right, surround left, surround right, centre, sub woofer. तो इसके थ्रू में आप इसे RCA केबल से कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं एक दिखा देता हूँ, मेरे पास में एक HDMI to optical converter है। दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें एक optical port है, तो इस optical केबल के थ्रू आप इसको कनेक्ट कर दीजिए। दूसरे साइड में आप tv से कनेक्ट कर सकते हैं, गेमिंग कंसोल है आपका या DVD प्लेयर है या फिर आपका जो android box है उससे कनेक्ट कर सकते हैं जिसमें optical port हो। और इस टाइप से RCA कनेक्टर जो होता है आपका, ये आपका ये कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे ये पोर्ट दिखा रहा है। और दूसरी साइड में आप इसके home theatre में कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे ये आपके इस टाइप के इसमें आउट हो गए ऑडियो आउट के लिए, और home theatre में जैसे आपको ये इनपुट पोर्ट के आपको दिखा रहे थे, दिखा देता हूँ आपको, जैसे ये इस साइड में आपके ये सारे कनेक्शन कंप्लीट हो जाएंगे। तो उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, tv की सेटिंग में जाके ऑडियो आउट में आपको optical सेलेक्ट करना है। जैसे tv की सेटिंग में अगर जाएंगे आप, जो भी आपका tv हो, चाहे ये मेरा सैमसंग का tv है, आपका सोनी का tv हो या कोई सा भी tv हो LG का, तो उसमें आप साउंड सेटिंग में जाएंगे, साउंड में जाएंगे तो आप देख सकते हैं साउंड आउटपुट में अगर सेलेक्ट करेंगे आप तो यहाँ से आपको ये optical सेलेक्ट करना है उस कंडीशन में, क्योंकि आपका optical port के थ्रू उस कंडीशन में कनेक्ट होगा। तो optical यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। दोस्तों ये वाला कन्वर्टर क्या करेगा, जो optical इनपुट आपका सिग्नल है उसको ये एनालॉग में आपका RCA port के थ्रू आपके home theatre से कनेक्ट कर देगा। तो इस तरीके से आप 5.1 channel का जो home theatre है ओल्ड आपका, जिसमें HDMI ARC या फिर optical port नहीं थे, उसको tv से या दूसरी डिवाइसेस से आप कनेक्ट कर सकते हैं।
दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैंने आपको बताया है कि कैसे आप अपने ओल्ड जो home theatre system 5.1 channel के, जिसमें आपके आरसी वाले पोर्ट होते थे इनपुट में ओनली, और उसके अलावा optical या फिर HDMI ARC port नहीं होता था, उसको आप tv से या फिर दूसरी डिवाइसेस से कैसे कनेक्ट कर सकते हैं optical port के थ्रू या optical केबल के थ्रू। तो दोस्तों, ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो कृपया वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना है, और दोस्तों हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यहाँ पे आपको ऐसे यूजफुल कंटेंट फ्यूचर में मिलते रहेंगे। और दोस्तों आपका कोई भी क्वेरी उस वीडियो से रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूँगा इसका रिप्लाई करने की। तो दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो का एंड करते हैं, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Thank you.